Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो फ्रेंड्स, Bihar Daroga प्री के लिए जो आपका टेस्ट चल रहा था, जो कि ज्ञान बिंदु Gs अकेडमी से था, paid कोर्सेज का वॉल्यूम टू, तो आज हम इसी का टेस्ट नंबर 29 29 देखने वाले हैं और उम्मीद करेंगे कि आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए होंगे सब्सक्राइब कर लेंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले प्रश्न की ओर और, पहला प्रश्न देखेंगे, दिया है कि अशोक के किस शिलालेख के शीर्ष पर गज की आकृति, गज समझते हैं हाथी, गज की आकृति के उत्कीर्ण के साथ गजतमे लेख अंकित है। तो इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा कालसी अभिलेख। कौन सी अभिलेख? कालसी अभिलेख, जो कि उत्तराखंड में है। कालसी अभिलेख कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। और मनसेहरा की बात करें तो ये मिला है आपको पाकिस्तान में, गिरनार गुजरात में है और धौली उड़ीसा में मिला है। ठीक है, तो ये अलग अलग जगहों का जो है ये आपका शिलालेख है। एंड उसी में अशोक का एक शिलालेख है कालसी शिलालेख, जिसमें कि गजतमे लेख अंकित है। ठीक है, option number C is the correct answer. दूसरा प्रश्न, क्या आप मुझे एक भी स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहां पृथक मताधिकार हो? अंग्रेज जा चुके हैं परंतु वो शरारत छोड़ गए। निम्नलिखित में से किसने उपयुक्त वाक्य को संविधान सभा के बहस में कहा था? तो अगर हम इस प्रश्न की बात करें तो ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे उन्होंने संविधान के बहस में कहा कहे थे कि क्या आप मुझे एक भी स्वतंत्र देश दिखा सकते हैं जहां पृथक मताधिकार हो? अंग्रेज जा चुके हैं परंतु वो शरारत छोड़ गए हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल। लंपट मूर्ख किस मुगल बादशाह को कहा जाता है? लंपट मूर्ख जहांदर शाह को कहा जाता है। किसको? जहांदर शाह को। फर्रुख सियार को घृणित कायर कहा जाता है, फर्रुख सियार को घृणित कायर। वहीं आपका बहादुर शाह प्रथम को, बहादुर शाह प्रथम को कहा जाता है शाहे बेखबर। क्या कहा जाता है? शाहे बेखबर कहा जाता है बहादुर शाह प्रथम को। चलिए आगे देखते हैं कि किस अभिलेख में हुनों को मलेच्छ कहा गया है। तो हुनों को मलेच्छ कहा गया है जूनागढ़ अभिलेख में। हुनों को मलेच्छ कहा गया है जूनागढ़ अभिलेख में। कर्णवालिस के सुधारों के विषय में कौन सा कथन असत्य है? तो कर्णवालिस के सुधारों के विषय में जो कथन आपका सत्य है वो भारत के लिए सेवाओं के द्वार खोले गए। ये कथन आपका जो है, सॉरी इसमें असत्य पूछा गया, सॉरी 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 ये गलत दिया है। कर्णवालिस के सुधारों के विषय में कौन सा कथन असत्य है, यानी गलत है आपसे पूछा गया है। तो इसमें जो भारतीयों के लिए सेवाओं के द्वार खोले गए ये गलत है क्योंकि ये इसमें शामिल नहीं था, नहीं खोला गया था। कंपनी के कर्मचारी के वेतन में वृद्धि की गई थी, कंपनी के खर्चों में कमी की गई, कानून को संग्रहित किया गया, सभी कार्य किया गया, लेकिन भारतीयों के लिए सेवाएं का द्वार नहीं खोला गया।
भारत में मानसून की अवधि औसतन कितने समय के लिए विस्तारित होती है? तो भारत में जो मानसून की अवधि होती है ये औसतन विस्तारित होती है 100 से लेके 120 दिन के लिए। भारत में मानसून की अवधि औसतन 100 से 120 दिन के लिए होती है। कैबिनेट मिशन प्लान की योजना के तहत संविधान सभा का गठन हुआ। कैबिनेट मिशन प्लान योजना के तहत संविधान सभा का गठन, देखिए अब बहुत सारे लोग इसमें भी कंफ्यूज करेंगे, बट ध्यान रखिएगा जब आप क्विक दृष्टि का बुक पढ़िएगा या फिर एम लक्ष्मीकांत का अगर बुक पढ़िएगा उसके अकॉर्डिंग आपका आंसर देखने को मिलेगा बी, नवंबर 1946। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। देखिए लुसेंट में आपको अलग दिया रहेगा, लेकिन आप कभी भी ना एम लक्ष्मीकांत के सहारे चलिएगा, वो एकदम फैक्ट देता है, तो उसके अकॉर्डिंग आंसर आपका बी सही हो जाएगा। अगला है, भारतीय संविधान में परमाधिकार लेख किस देश के संविधान से लिया गया है? तो परमाधिकार लेख जो है यह लिया गया है आपका ब्रिटेन के संविधान से। भारतीय संविधान में परमाधिकार लेख ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित किस राज्य में अनुसूचित जाति की जनसंख्या शून्य है? तो अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या की अगर हम बात करें, चलिए हम यहाँ पे पहले क्लियर करते हैं, बाकी फिर आप लोग कमेंट कीजिएगा कि अभी वो है ये है। अनुसूचित जाति, ठीक है, और अनुसूचित जनजाति। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे, ये एससी हो गया, ये एसटी हो गया। अगर हम बात करते हैं कि जहाँ पे शून्य है, तो आप जब जानते हैं कि जब हमारा संविधान नहीं बना था, सॉरी मतलब संविधान नहीं बना था कहते हैं, इसमें आप देखेंगे तो नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, सॉरी उल्टा निकल गया, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश दो ऐसे राज्य हैं जहाँ पे अनुसूचित जाति की जनसंख्या जो है वो शून्य है, और एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति पंजाब और हरियाणा में जीरो है, पंजाब और हरियाणा में जीरो है। ठीक है, अगला प्रश्न इसका इसके अकॉर्डिंग पूछा गया है कि 2011 के जनगणना के अनुसार भारत के निम्नलिखित किस राज्य में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या शून्य है? तो वो आंसर आपका नागालैंड हो जाएगा। किस किसका मिलान गलत है? पैचास विवाह बलपूर्वक कन्या को छीनकर किया गया विवाह, तो इसमें आंसर आपका यही गलत हो जाएगा। पैचास विवाह बलपूर्वक कन्या को छीनकर नहीं किया जाता था, बल्कि बलपूर्वक छीनकर कन्या को विवाह किया गया, इसको कहते हैं राक्षस विवाह। क्या कहा जाता है? राक्षस विवाह कहा जाता है। और पैशाच विवाह जो है वो होता था जब कोई महिला सोई हुई होती थी या फिर विक्षिप्त कन्या होती थी, उसके साथ जो रिलेशन बनाया जाता था उसको कहा जाता था पैचास विवाह। ठीक है, गंधर्व विवाह प्रेम विवाह है, ब्रह्म विवाह समान वर्ण में विवाह है, देव विवाह पुरोहित के साथ विवाह है, बिल्कुल सही है।
अगला है, वह व्यक्ति जिसने 4 अप्रैल 1919 को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन मंच से हिंदू मुसलमान एकता पर भाषण दिया वो थे। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा option number D, Swami Shraddhanand. Swami Shraddhanand व्यक्ति थे जिसने 4 अप्रैल 1919 को दिल्ली के जामा मस्जिद के प्रवचन मंच से हिंदी मुस्लिम एकता मंच पर भाषण दिए थे। क्वेश्चन आगे देखिएगा 12 नंबर, यहाँ पे आपको एक तरफ सहायक नदी है, दूसरे तरफ नदियाँ का नाम है, आपको मिलाना है। तो चलिए हम मिलाते हैं सहायक नदी। बेतवा किसकी सहायक नदी है? तो बेतवा जो सहायक नदी हो जाएगा यमुना की। छिपरा किसकी सहायक नदी है? चंबल की। वैनगंगा सहायक नदी है गोदावरी की और तवा सहायक नदी है नर्मदा की। तो ऑप्शन हो जाएगा दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, option B is the correct answer. Paithan जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? पैठन जल विद्युत परियोजना जो है यह स्थित है महाराष्ट्र में आपका गोदावरी नदी पर। पैठन जल विद्युत परियोजना महाराष्ट्र में गोदावरी नदी पर है। चौदह नंबर प्रश्न, यहाँ पे एक तरफ स्थल है और स्थल के खोजकर्ता आपको मिलाना है। तो लोथल के जो खोजकर्ता थे वो कौन थे? तो लोथल के खोजकर्ता रंगनाथ राव हैं। चन्हुदड़ो के खोजकर्ता हो जाएंगे एन जी मजूमदार। कालीबंगा के खोजकर्ता हैं अमलानंद घोष। वनवाली के खोजकर्ता है रविंद्र रंगनाथ राव और रंगपुर के खोजकर्ता है रविंद्र सिंह बिष्ट। तो option A is the correct answer हो गया। अन्यों की तुलना में निम्न में से कौन सी मिट्टी काजू की वृद्धि के लिए उपयुक्त है? तो आपका आंसर हो जाएगा लाल लेटराइट मिट्टी, ऑप्शन नंबर ए। अगर हम बात करें देखिए लाल लेटराइट मिट्टी की, तो अगर मुख्यतः बात किया जाए तो मुख्यतः यह रबर और कॉफ़ी के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे रबर और कॉफ़ी ही हो सकता है, इसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता है। यहाँ काजू भी होता है, चाय, मसाला ये सभी उगाया जाता है, इसीलिए लाइट लाल लेटराइट मिट्टी जो है वो काजू के लिए उपयुक्त है। किस शासक, प्रश्न है कि किस शासक ने भवन निर्माण के लिए एक नए विभाग दीवान ए इमारत खाना, दीवान ए इमारत खाना को स्थापित किया? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा दीवान ए इमारत खाना का स्थापना किया फिरोज शाह तुगलक ने। दीवान ए इमारत खाना फिरोज शाह तुगलक का विभाग है। निम्नलिखित में से भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा अनुच्छेद 19 का उपखंड 1 का सी में सहकारी समितियां शब्द जोड़ा गया? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, संतानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2011। संतानवेवां संविधान संशोधन अधिनियम 2011 के द्वारा जो है संशोधन अनुच्छेद 19 का एक सी में सहकारी समितियां शब्द को जोड़ा गया। पानीपत की तृतीय युद्ध के मामले, पानीपत के तृतीय युद्ध में किसने मराठा तोपखानों का नेतृत्व किया था? तो पानीपत का तृतीय युद्ध, इसमें जो है युद्ध में मराठा तोपखाने का नेतृत्व किया था वो था आपका इब्राहिम गर्दी। कौन था? इब्राहिम लोदी होगा, यहाँ पे गर्दी नहीं होगा।
विजयनगर साम्राज्य की बदलती राजधानी का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले आनाकोंडी था, उसके बाद विजयनगर जो हम्पी में, और पेनुकोंडा और चंद्रागिरी। ये क्रम जो है उन्नीस का ए बिल्कुल सही दिया हुआ है। आगे देखेंगे बीस नंबर सुमेलित करें। एक तरफ दार्शनिक का नाम है, दूसरे तरफ उसके दर्शन दिए हुए हैं। आपको बताना है कि कौन से दार्शनिक का कौन सा दर्शन था। तो अगर हम बात करें रामानुजाचार्य का तो विशिष्ट द्वैतवाद हो जाएगा। माधवाचार्य का बात करें तो ये हो जाएंगे द्वैत, निम्बार्काचार्य आपका हो जाएंगे द्वैताद्वैतवाद, और वल्लभाचार्य शुद्ध द्वैतवाद हो जाएंगे। That means कि आंसर आपका डी हो जाएगा चार तीन दो एक। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय जलमार्ग है। चलिए यहाँ भी आप लोग कंफ्यूज करिएगा क्योंकि लुसेंट जो लोग पढ़े होंगे वो हंड्रेड परसेंट आंसर कौन देंगे, ए देंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि लुसेंट का आप लोग लेके नहीं चलिएगा, दृष्टि क्विक बुक का आप लोग फॉलो कीजिए, उसके अकॉर्डिंग आंसर आपका डी होगा। और सर भी डी ही आंसर दिए हैं, बहुत सारा डाटा डी ही आंसर देता है। अब मैं आपको बता देती हूँ ये कैसे है। राष्ट्रीय जलमार्ग फर्स्ट, ये कहाँ से कहाँ, ये ये जो है मतलब ये सॉरी, इसकी लंबाई कितनी है तो सोलह सौ बीस है राष्ट्र जलमार्ग फर्स्ट का, है ना। इसका जो है फर्स्ट का सोलह सौ बीस है, याद रखिएगा। दूसरा है जो आपका राष्ट्रीय जलमार्ग टू, इसका हो जाएगा आठ सौ इक्यानवे। तीसरा है राष्ट्रीय जलमार्ग थ्री, इसका हो जाएगा तीन सौ पचहत्तर। एंड लास्ट जो डी है आपका राष्ट्रीय जलमार्ग फोर, उनतीस सौ सोलह किलोमीटर हो जाएगा। तो क्या बड़ाई कौन हुआ? Option D is the correct answer. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस उपनिषद में चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है? तो चारों आश्रमों का उल्लेख किसमें मिलता है? जबालो उपनिषद में मिलता है। मुंडको उपनिषद से क्या लिया गया है? सत्यमेव जयते मुंडको उपनिषद से लिया गया है। देवमाली डैश की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, तो देवमाली सबसे ऊंची पर्वत चोटी चोटी है उड़ीसा में। कहाँ पे? उड़ीसा में। मैसूर रियासत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मैसूर रियासत के संबंध में दिया है। चौबीस नंबर प्रश्न है कि मैसूर रियासत के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला दिया है, हैदर अली और टीपू के समय मालाबार तट पर होने वाले व्यापार मैसूर रियासत के नियंत्रण में था, बिल्कुल सही है। टीपू सुल्तान को शेर ए मैसूर कहा जाता था, ये भी सही है। टीपू ने अपनी सेना के आधुनिकीकरण के लिए डचों की सहायता ली, नहीं, फ्रांसीसी की सहायता लिया था, फ्रांसीसी की, ये गलत है। That means कि केवल और केवल आपका एक और दो ही सही है। सत्य कथन का चयन करें। सत्य कथन आपको बताना है। वह केंद्र जहां से ऊर्जा तरंगों की उत्पत्ति होती है उसे भूकंप का अधिकेंद्र कहते हैं। नहीं, इसका आंसर हो जाएगा इसे उद्गम केंद्र कहते हैं। जहां से भूकंप के जो ऊर्जा तरंग होती है उसकी उत्पत्ति होती है उसको उद्गम तरंग कहा जाता है, उद्गम केंद्र कहा जाता है, सॉरी उद्गम तरंग कहते हैं, उद्गम केंद्र कहा जाता है। दूसरा है कि वह बिंदु जहां तरंगे सबसे पहले पहुंचती है उसे भूकंप का उद्गम केंद्र कहा जाता है, गलत, उसे अधिकेंद्र कहा जाता है। जहां से भूकंप की तरंगे पहले उत्पन्न होती है उसको क्या कहते हैं?
अधिक केंद्र कहते हैं। ऑप्शन सी में है कि भूकंप आने से पहले वायुमंडल में रेडॉन गैसों की मात्रा में वृद्धि होती है, बिल्कुल सही है, आपका आंसर यही सही होगा। पी तरंग सर्वाधिक विनाशकारी है, गलत। एल तरंग सबसे ज़्यादा विनाशकारी होती है, एल तरंग। अगला है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। राज्यों के नाम है और राज्यसभा सीटों की संख्या है, आपको बताना है मिलान करके। 26 में दिया है कि सबसे पहले झारखंड, झारखंड में है आपका छः, उत्तराखंड में कितना हो जाएगा, उत्तराखंड में तीन है। छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करें तो छत्तीसगढ़ में आपका पाँच हो जाएगा, पंजाब में सात है। Option number D is the correct answer. नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की छुट्टी मंजूर करने या ना मंजूर करने की शक्ति निहित होगी। तो नियंत्रक महालेखा परीक्षक की छुट्टी मंजूर और ना मंजूर करने की शक्ति जो होगी वो केवल और केवल राष्ट्रपति में निहित होगी। सूची एक को सूची दो से सुमेलित के साथ सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर का चयन कीजिए। विशेष लक्षण है और ग्रह दिया हुआ है, इसे आपको मिलान करना है। ठीक है, तो चलिए इसे देखते हैं। सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन है? बुध है, सबसे छोटा। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह की बात करें तो वो बृहस्पति हो जाएगा। सौर मंडल में सूर्य से सबसे दूर स्थान पर कौन सा ग्रह होगा? तो वो हो जाएगा आपका शुक्र। और सूर्य से सबसे दूर ग्रह हो जाएगा, सूर्य से सबसे दूर ग्रह हो जाएगा आपका नेपच्यून। ठीक है, तो आंसर एक दो सॉरी एक तीन दो चार, देखते हैं ऑप्शन एक तीन दो चार, ऑप्शन डी में एक तीन दो चार, option number D is the correct answer. आगे है, राज्यसभा द्वारा संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचालीस के अंतर्गत पारित संकल्प जिसके द्वारा संसद को राज्य सूची के विषय पर राष्ट्रीय हित में विधि निर्मित करने का अधिकार दिया गया हो, प्रवर्त रहेगा। तो वो केवल जो केवल है प्रवर्त रह सकता है, एक वर्ष से अधिक नहीं। राज्यसभा द्वारा संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के अंतर्गत पारित संकल्प जिसके द्वारा संसद को राज्य सूची के विषय पर राष्ट्रीय हित में विधि निर्मित करने का अधिकार दिया गया है वो प्रवर्त रहेगा, एक वर्ष से अधिक नहीं। 1946 में गठित अंतरिम सरकार में शिक्षा एवं कला विभाग से संबंधित थे। तो 1946 में जो गठित हुआ था अंतरिम सरकार, इसमें शिक्षा एवं कला विभाग से संबंधित थे, वो हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, सी राजगोपालाचारी। 1946 में गठित अंतरिम सरकार में शिक्षा एवं कला विभाग से संबंधित थे सी राजगोपालाचारी। अगला है, जनरल विडहम को अठारह सौ सत्तावन में विद्रोही सैनिक ने कहाँ पराजित किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक, कानपुर के निकट। जनरल बिडहम जो जनरल बिडहम को अठारह सौ सत्तावन में विद्रोही सैनिक ने कानपुर के निकट पराजित किया था। बत्तीस में है आपको मिलान करने वाला, एक तरफ प्रावधान दिया है और एक तरफ संविधान के अंतर्गत अनुच्छेद दिए हुए हैं, इसे मिलान करना है और इसका सारा जो अनुच्छेद है वो वी वी आई है, आप लोग याद कर लीजिएगा। विधि के सम्मुख समानता, विधि के सम्मुख समानता कौन सा अनुच्छेद हो जाएगा? एक मिनट, हाँ, विधि के समक्ष समानता कौन सा हो जाएगा आपका? तो ये हो जाएगा अनुच्छेद चौदह में, ठीक है। कार्य करने का अधिकार ये हो जाएगा आपका अनुच्छेद इकतालीस में। नेक्स्ट है आपका कार्य करने के, सॉरी एक मिनट एक मिनट उल्टा बोल दिया। कार्य करने का अधिकार अनुच्छेद आपका इकतालीस हो जाएगा। कार्य करने के लिए सही और मानवीय स्थिति ये हो जाएगा आपका एक अनुच्छेद बयालीस। और बच्चों के लिए मुफ्त तथा अनिवार्य शिक्षा ये अनुच्छेद पैंतालीस हो जाएगा। तो आंसर जो हो जाएगा आपका तीन चार एक दो, option number B correct answer है। तैंतीस है, भारत में योजना आयोग राज्य एवं राष्ट्र में गरीबी का अनुमान लगाने के लिए जिसके सत्र का प्रयोग करता है तो वो हो जाएगा आपका डी टी लकड़वाला। भारत में योजना आयोग राज्य एवं राष्ट्र में गरीबी अनुमान लगाने के लिए जिससे जिस जिसके सूत्र का प्रयोग करता है वो है डी टी लकड़वाला। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में भारत की रैंकिंग क्या है? तो 2023 में इसकी रैंकिंग तेरहवीं है। आगे देखते हैं, सूची एक को सूची दो से मिलान कीजिए। फिर से आपका एक तरफ चित्रकार है, दूसरे तरफ चित्र दिया हुआ है, इसे मिलाना है। तो सबसे पहले लियोन लियोनार्दो दा विंची, ये जो हो जाएंगे चित्र, किसके चित्र, इनका चित्र क्या है? लियोनार्दो दा विंची का, तो ये है लास्ट सपर। माइकल एंजेला का चित्र हो जाएगा लास्ट जजमेंट। राफेल, राफेल हो जाएगा आपका मेडोना, और ह्यूबर्ट तथा जैन एडोरेशंस ऑफ लैम्ब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। एक वर्ष में स्वराज्य का नारा गांधी जी ने कब दिया? तो एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी जो दिए थे वो दिए थे आपका जब 1920 से 22 में आपका जो असहयोग आंदोलन हुआ था उसी के समय 1920 से 22, याद रखिएगा। सूची एक को सूची दो से चयन करना है, मिलान करना है, फिर से युद्ध है और दूसरी तरफ वर्ष दिया हुआ है, यहाँ पे आपको मैच करके बताना है। तो चलिए मैच कर लेते हैं। सबसे पहले द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से चौरासी, ठीक है। द्वितीय आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध, द्वितीय आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध कब हुआ था? तो ये आपका हुआ था द्वितीय आंग्ल फ्रांसीसी युद्ध जो हुआ था, इसका आंसर यहाँ पे दिया हुआ है, ये हो जाएगा आपका 1750 से चौवन, ठीक है। तृतीय आंग्ल सॉरी द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध आपका हो जाएगा, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध आपका हो जाएगा, ये फर्स्ट हो जाएगा इसमें सत्रह सौ, यहाँ सत्रह सौ कहते हैं सॉरी, अठारह सौ तीन से लेके पाँच, अठारह सौ तीन से लेके पाँच पहला हो जाएगा। एंड नेक्स्ट है द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध, द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध आपका हो जाएगा अठारह सौ अठहत्तर से अस्सी, यानी कि तीन दो चार एक ऑप्शन सॉरी दो चार एक तीन, आंसर ए जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, आंसर एक बिल्कुल करेक्ट है, दो चार एक तीन।
शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों एवं लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु क्रमशः कितनी निर्धारित की गई थी? तो शारदा अधिनियम के अंतर्गत लड़कियों और लड़कों की आयु, लड़कियां के लिए जो अधिकतम आयु थी वो था आपका, लड़कियां के लिए अधिकतम आयु जो था वो था आपका चौदह वर्ष और लड़का के लिए अठारह वर्ष था। ठीक है, ये उन्नीस सौ उनतीस में अपनी रिपोर्ट देता, अपनी उन्नीस सौ उन्नीस में आता है और उन्नीस सौ तीस में ही अपनी रिपोर्ट देता है, है ना। उन्नीस सौ तीस से ये सॉरी लागू हो गया था, उन्नीस सौ तीस से। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रस्तावना में उल्लेखित संप्रभुता शब्द का आशय है, तो संप्रभुता से अर्थ ये है कि भारत न तो किसी अन्य देश पर निर्भर है और ना ही किसी अन्य देश का डोमिनियन है। बिल्कुल सही। भारत के ऊपर और कोई शक्ति नहीं है और वह अपने मामलों का निस्तारण करने के लिए स्वतंत्र है, ये भी सही है। नेक्स्ट है कि भारत किसी भी विदेशी राज्य का सीमा अधिग्रहण कर सकता है, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर डी जो है प्रस्तावना उल्लेखित संप्रभुता शब्द का आशय सभी सही है। मनुष्य के लिए एलर्जी जांच रक्त परीक्षण में क्या शामिल नहीं होता है? तो एलिसा टेस्ट नहीं शामिल होता है, एलिसा टेस्ट जो है एलर्जी जांच के लिए शामिल नहीं होता है। बाकी R A S T, I G E और हीमोग्लोबिन सभी होता है। निम्नलिखित में कौन सी स्थिति टेस्ट ट्यूब बेबी की परिघटना को सही रूप में निरूपित करती है? तो टेस्ट ट्यूब बेबी जो सही रूप से निरूपित करती है, अगर उसकी हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा जब निषेचन बाह्य होता है और विकास आंतरिक होता है तब, है ना। ऑप्शन नंबर जो है सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। बयालीस देखिएगा, राजा राम मोहन राय पुरस्कार 2023 किसे मिला? तो राजा राम मोहन राय पुरस्कार 2023 यह दिया गया है आपका बी ए बी के प्रसाद को। किसे? ए बी के प्रसाद को राजा राम मोहन राय पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। मेरा घर मेरे नाम योजना किस राज्य सरकार का है? मेरा घर मेरे नाम योजना जो है ये हो जाएगा आपका पंजाब राज्य का। एक अर्थव्यवस्था में टेक ऑफ स्टेज का अर्थ है, तो एक अर्थव्यवस्था में टेक ऑफ स्टेज का जो अर्थ हो जाएगा वो सतत विकास प्रारंभ होता है, सतत विकास प्रारंभ होता है, ये इसका करेक्ट आंसर है। पैंतालीस, हाल ही में चर्चा में रही अकाने यामागुची का संबंध किस खेल से है? अकाने यामागुची का संबंध जो हो जाएगा ये है आपकी बैडमिंटन से। निम्नलिखित की कोशिका सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है, तो सूक्ष्मतम जीवित कोशिका जो हो जाएगा ये है आपका माइकोप्लाज्मा का, माइकोप्लाज्मा का कोशिका सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है। निम्न में से किन तीन यूरोपीय देशों के बीच गठबंधन को ट्रिपल ट्रिपल अतंता अठारह सौ बिरासी के रूप में जाना जाता? तो ट्रिपल अतंता अठारह सौ बिरासी के रूप में जो है वो तीन देशों से मिलकर बना है और वो तीन देश है आपका, एक तो आपका जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और Italy. Germany, Austria, East Italy, तीन देश हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है सैंतालीस का।
आगे है, प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से निम्न में से सर्वोत्तम ईंधन कौन सा है? हाइड्रोजन है, मीथेन है, एथेनॉल है या फिर ब्यूटेन है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा करेक्ट, वो आंसर आपका हाइड्रोजन हो जाएगा। प्रति ग्राम ईंधन द्वारा मोचित ऊर्जा की दृष्टि से सर्वोत्तम ईंधन हाइड्रोजन है। सुर्खियों में रहा सियोमा पुल निम्नलिखित में किस राज्य में स्थित है? सियोमा पुल काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आप लोग देखे भी होंगे। तो ये जो है आपका कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में है सियोमा पुल। क्रिकेट के बल्ले किस लकड़ी से बनते हैं? तो क्रिकेट के जो बल्ले होते हैं ये बनाए जाते हैं सेलिक्सा पुरप्यूरिया से, है ना। निम्नलिखित में से किसने पहली वैश्विक मीडिया कांग्रेस की मेजबानी किया? तो ये मेजबानी करने वाला है आपका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर है B, Abu Dhabi. The magic of Mangalajodi के लेखक कौन है? तो the magic of Mangalajodi के लेखक अविनाश खेमिका है। कौन है? अविनाश खेमिका। अट्ठावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022 निम्नलिखित में किसको Indian film personality of the year 2022 से सम्मानित किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चिरंजीवी। अट्ठावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2022 जो है ये आपका Chiranjeevi film fest sorry Indian film personality of the year द्वारा सम्मानित किया गया चिरंजीवी को, ठीक है। निम्न में से कौन पर्यावरण संतुलन के संरक्षण से संबंधित है? वन नीति भी है, पर्यावरण अधिनियम 1986 भी है, औद्योगिक नीति भी है, शिक्षा भी है, सभी चारों करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। निम्नलिखित में कौन सा एक आहार श्रृंखला का सही क्रम है? तो आहार श्रृंखला का सही क्रम आपको बताना है 55 में, तो ये diatom, क्रस्टेशियाई, herring, option number A. विश्व रेबीज दिवस कब मनाया जाता है? विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है ऑप्शन नंबर, इसका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 28 सितंबर को विश्व रेबीज दिवस के रूप में मनाते हैं। नींव में स्याही के प्रवाह होने का कारण है, तो नींव में स्याही का प्रवाह प्रवाह होने का कारण हो जाएगा आपका केशिकत्व, और लालटेन जो होता है उसमें मिट्टी तेल का चढ़ना, ये भी केशी तत्व का ही कारण है। मैग्नेटाइट है, मैग्नेटाइट का फॉर्मूला क्या है? तो magnetite F E three O four हो जाएगा मैग्नेटाइट। किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी ने अंतरिक्ष यान को चलाने के लिए भारत का इस्तेमाल किया? जक्सा। जक्सा कहाँ का? जापान का, ऑप्शन नंबर सी। 60 में यहाँ पे फिर से आपको मिलान करना है, ज्वालामुखी है और देश का नाम दिया हुआ है, कौन से ज्वालामुखी कौन से देश से संबंधित है आपको बताना है। तो सबसे पहले अगर हम सबन काया की बात करें तो पेरू हो जाएगा, माउंट एटना इटली का है, कोलिमा की बात करें मैक्सिको का है, मेरापी इंडोनेशिया का है। आंसर सी करेक्ट आंसर है 2 1 4 3।
निम्नलिखित में किसका पारिस्थितिक संतुलन से संबंध नहीं है? तो पारिस्थितिक संतुलन से संबंध जिसका नहीं है वो हो जाएगा आपका औद्योगिक प्रबंधन। औद्योगिक प्रबंधन का संबंध पारिस्थितिक संतुलन से नहीं है। पृथ्वी की भ्रमण की गति है तो पृथ्वी के भ्रमण की गति का जो स्पीड हो जाएगा वो 28 किलोमीटर पर मिनट होगा। यदि प्रक्षेप के वेग को दोगुना कर दिया जाए तो उसका अधिकतम पारस क्या होगा? तो यदि प्रक्षेप की वेग को दोगुना कर दिया जाए तो उसका अधिकतम पारस जो होगा वो चार गुना हो जाएगा। आगे देखते हैं चौंसठ नंबर, इन प्रेंच ऑफ फॉली पुस्तक की रचना किसने की? तो इन प्रेंच ऑफ फॉली पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं इरेसमस। कौन है? इरेस्मस। संविधान सभा में अनुसूचित जनजाति की प्रतिनिधियों की संख्या कितनी है? यहाँ हमको बताना है आपको कि क्या है यहाँ पे रीजन। यहाँ पे तैंतीस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संविधान सभा में अनुसूचित जनजाति की प्रतिनिधियों की संख्या कितनी थी? थोड़ा ध्यान दीजिएगा, थी की बात किया जा रहा है, है ना। यहीं पे हम लोग कंफ्यूज करते हैं और गलत टिक मारते हैं। और अगर मैं इतना बोल के छोड़ दूँ ना तो आप लोग फिर से कमेंट कीजिएगा कि आंसर आप गलत बता रही हैं, ऑप्शन ही गलत है। चलिए यहाँ पे बता देते हैं आपको। जब संविधान सभा का गठन हुआ था, पुनर्गठन के समय कैबिनेट मिशन योजना के सिफारिश पर संविधान का गठन हुआ था, आप लोग जानते हैं। तो तब जो था वो उसमें तीन सौ नवासी सदस्य थे, तीन सौ नवासी सदस्य थे, जिसमें कि अनुसूचित जाति छब, जिसमें कि अनुसूचित जाति छब्बीस था और जनजाति तैंतीस था। लेकिन जब उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमें आज़ादी मिलता है, आज़ादी के बाद दो सौ निन्यानवे, दो सौ निन्यानवे सदस्य थे, उसमें से आपका जो जाति हो जाएगा वो थर्टी वन था और जनजाति जो था वो छः था। तो उसके अकॉर्डिंग आपसे पूछा गया है कि संविधान सभा में अनुसूचित जनजाति की प्रतिनिधियों की संख्या कितनी थी, तो तैंतीस थी, है ना। समझ गए आप। आगे देखते हैं अगला प्रश्न को। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर यहाँ, एक मिनट, बेरी, बेरियम मिल डैश के लिए प्रयुक्त होता है। तो बेरियम मिल का जो है क्यों होता है? तो बेरियम मिल का उपयोग जो है यह किया जाता है आपका पोषण नाल के एक्स किरण के कारण, पोषण नाल के एक्स किरण के कारण। Option number B correct answer है। संयुक्त सैन्य अभ्यास हरी में, हरी में शक्ति 2022 किन देशों के बीच हुआ है? तो हरी में शक्ति 2022 ये जो आपका हुआ है भारत और मलेशिया के बीच, हरी में शक्ति भारत और मलेशिया के बीच। निम्नलिखित में कौन सा रंग दिया को अधिकतम दर्शनीय, दर्शनीयता देता है? दिया को, तो वो हो जाएगा आपका पीला, पीला रंग हो जाएगा। इसमें से पीला रंग जो है वो अधिक दर्शनीयता देता है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण स्थापित किया गया। तो भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण स्थापित किया गया, ये किया गया आपका 2003 चेन्नई में, 2003 चेन्नई में। चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य जो है यह आपका स्थित हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कहाँ पे? तमिलनाडु में चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य है।
वह परिस्थिति जिसमें रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बहुत कम होती है को कहते हैं। तो वह परिस्थिति जिसमें रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बहुत कम होती है उसे कहा जाता है हाइपोग्लाइसीमिया। हाइपोग्लाइसीमिया। जिस आदिवासी नेता को जगत पिता यानी कि धरती आबा कहा जाता था वो थे बिरसा मुंडा थे। कौन थे? बिरसा मुंडा। इन्हें धरती आबा कहा जाता था। Option number D correct answer है। भारत को निम्नलिखित भौतिक प्रदेशों में विभाजित किया जा सकता है। भारत को भौतिक प्रदेशों में विभाजित किया जा सकता है, ये हो जाएगा आपका उत्तरी पर्वतीय क्षेत्र, वृद्ध मैदानी प्रदेश, दक्षिणी प्रायद्वीपीय प्रदेश, सागरीय सागर तटीय प्रदेश। Option number D correct answer है। निम्नलिखित में कौन पोलियो का कारण है? तो पोलियो का कारण कवक नहीं है, कृमि नहीं है, अब बैक्टीरिया और वायरस बच गया, तो इसमें से आपका जो आंसर हो जाएगा वो वायरस होगा पोलियो का कारण। निम्नलिखित में कौन सी हरितगृह गैस नहीं है? हरितगृह गैस नहीं है, वो हो जाएगा आपका इसमें से आंसर आपका ए, आर्गन जो है वो हरितगृह गैस नहीं है, ग्रीन हाउस गैस। निम्नलिखित से कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? हाइड्रोजन का समस्थानिक इसमें से कौन नहीं है ये पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा इट्रियम नहीं है। प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम सभी हाइड्रोजन का जो है वो समस्थानिक है। भारत में निर्मित ड्रोन ड्रोनी का निर्माण किस कंपनी द्वारा किया गया? तो भारत में निर्मित ड्रोन जिसका नाम ड्रोनी है, इसका निर्माण किया गया कहाँ पे? तो गरुड़ एरोस्पेस। किसके द्वारा? गरुड़ एरोस्पेस को कंपनी के द्वारा। मैक्स वेबर के अनुसार शक्ति डैश प्रकार होते हैं। तो मैक्स वेबर के अनुसार शक्ति जो होता है वो तीन प्रकार का होता है, तीन प्रकार का, वैधानिक, परंपरागत और एक हो जाएगा आपका करिश्माई। उनासी नंबर प्रश्न देखेंगे कि भारत के निम्नलिखित नगरों में से किस में देश का प्रथम कृत्रिम रबर संयंत्र लगाया गया? तो कृत्रिम रबर संयंत्र जो लगाया गया है ये लगाया गया है पानीपत, हरियाणा में। निम्नलिखित किस नृत्य का संबंध देवदासी परंपरा से है? पिछले सेट में भी इस प्रश्न का आंसर किए थे, मोहिनीअट्टम जो केरल का है, देवदासी परंपरा से संबंधित है। सर्वाधिक तेज गति का प्रिंटर है, तो सर्वाधिक तेज गति का जो प्रिंटर हो जाएगा वो है आपका लेजर प्रिंटर, सबसे तेज गति का प्रिंटर है। शिशुनाग ने किस राज्य का विलय मगध साम्राज्य में नहीं किया? तो शिशुनाग जो है इसने मगध साम्राज्य में नहीं किया, वो था आपका आंसर हो जाएगा option number D Kashi. Kashi का अजातशत्रु किया था। निम्नलिखित में किसका सुमेल नहीं है? सुमेल नहीं है ये पूछा गया है, तो डेट्रायट ऑटोमोबाइल, मैग्नेटोगोर्स्क, लोहा तथा इस्पात सही है। आगे देखते हैं, अगला है जोहान्सबर्ग सोना खनन के लिए है, बर्मिंघम जलपोत निर्माण, गलत है डी आपका, ये हो जाएगा लौ अयस्क के लिए, ठीक है, ये गलत है आपका, लौह इस्पात हो जाएगा, अयस्क नहीं, लौह इस्पात। भारत में अपनाए गए महालनोबिस मॉडल के साथ निम्नलिखित में से किस अन्य अर्थशास्त्री का नाम जुड़ा है? महालनोबिस मॉडल के साथ, तो ये हुआ आपके G A Feldman, G A Feldman. कितने खिलाड़ी एक टीम से मैदान पर क्रमशः खो खो, कबड्डी, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल खेलते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका नौ तो आपका होता है खो खो में, कबड्डी में सात, वॉलीबॉल में छः और बास्केटबॉल में पाँच। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। ज्योति रंधावा संबंधित है, तो ज्योति रंधावा गोल्फ से संबंधित है। निम्नलिखित में कौन सी तैराकी की शैली नहीं है? तो तैराकी की शैली आपका प्री स्ट्रोक नहीं है, फ्री स्ट्रोक तैराकी का शैली नहीं है। पत्तियों में नहीं होता है, पत्तियों में नहीं होता है ले, लेंटिसेल, लेंटिसेल पत्तियों में नहीं होता है। ऑल इंडिया रेडियो का नाम परिवर्तित कर आकाशवाणी किस वर्ष किया गया? तो ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदलकर आकाशवाणी किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ सत्तावन में। हाल ही में किसने डिजिटल शक्ति अभियान के चौथे चरण की शुरुआत की? तो डिजिटल शक्ति अभियान के चौथे चरण की शुरुआत जो किया गया है ये राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा। कंप्यूटर में बिल्ट परमानेंट मेमोरी को क्या कहते हैं? तो कंप्यूटर में बिल्ट परमानेंट मेमोरी को रोम कहा जाता है, रीड ओनली मेमोरी। किसने 29 दिसंबर 2022 को इजराइल के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली? तो 29 दिसंबर 2022 को इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू। कौन बने हैं? बेंजामिन नेतन्याहू बने हैं ना। ऑप्शन नंबर आपका सी करेक्ट आंसर है। जहांगीर के समय निम्न में से कौन सा क्षेत्र मुगलों से जीत लिया गया? तो जहांगीर के समय जो क्षेत्र मुगलों से छीन लिया गया, जीत लिया गया सॉरी, तो वो था आपका कंधार, कंधार शहर जीता गया था। किस वर्ष एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम की शुरुआत की गई? तो एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी, ये हो जाएगा 1978 से नवासी में। संकरा विलयन के किण्वन से बनने वाली गैस है, तो संकरा विलयन के किण्वन से बनने वाली जो गैस है वो है आपका कार्बन डाइऑक्साइड। अब पांच क्वेश्चन आपका रीजनिंग और मैथ मिला के आप लोग कर लीजिएगा, हम आंसर बता देते हैं। 96 का आंसर ए है, 97 का आंसर हो जाएगा बी, 98 का आंसर भी बी है और 99 नंबर प्रश्न है और इसका आंसर भी हो जाएगा डी, 99 का। 100 एंड लास्ट नंबर प्रश्न, इसका आंसर सी हो जाएगा। तो ये सेट आपका यहाँ पे समाप्त हो गया है। उम्मीद करते हैं कि सेट पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।